नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel techstarkarjun में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Photoshop की सहायता से किसी भी इमेज में आप barish wala animation किस तरीके से बना सकते हैं। बाकी ज़्यादा देर ना करते हुए आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि मेरे इस वीडियो को अगर अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी लेके चलते हैं आप सभी को अपने इस वीडियो में। आज मैं आपको इसी तरीके का एनिमेशन सिखाने वाला हूं दोस्तों। ये किसी भी फ़ोटो में आप किस तरीके से ऐसे बारिश आप Photoshop की सहायता से ही करवा सकते हैं। बाकी वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए। ज़्यादा देरी ना करते हुए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम इसको कट कर देते हैं, यहाँ से नो कर देते हैं, इसको मिनिमाइज कर लेते हैं। जो भी आपका इमेज है, जैसा भी आप इमेज रखना चाहते हैं, जिसमें आप ये एनिमेशन बनाना चाहते हैं, सबसे पहले आप उसको आप अपने Photoshop में ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो लेयर का एक बॉक्स बना हुआ है आपके पास। अगर आपको ये Photoshop में नहीं आ रहा है, अगर ये गायब हो गया है, तो इसको लाने के लिए शॉर्टकट की है, आप अपने कीपैड में F7 को प्रेस करेंगे तो ये गायब हो जाएगा और F7 को ही प्रेस करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों। आप सबसे पहले यहाँ क्या करेंगे, हम एक नया लेयर ले लेंगे। नया लेयर लेने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही देख सकते हैं लेयर वन यहाँ पे हमारा बन गया है। लेयर वन बन गया है। अब लेयर वन पे ही हम रहेंगे। हमको क्या करना है, इसमें आप देख लीजिएगा ब्लैक कलर रहना चाहिए, ब्लैक कलर रहेगा। आप क्या कीजिए, अपने कीपैड में कंट्रोल और बैक स्पेस, जिससे हम बैक करते हैं, वो वाला बटन आप दबाइए। कंट्रोल के सहायता के साथ बैक स्पेस को आप प्रेस कीजिए, ये ब्लैक ऐसा आ जाएगा दोस्तों। आप ध्यान से देखिएगा किस तरीके से हम बना रहे हैं इस चीज़ को। ये ब्लैक जब आ जाएगा उसके बाद क्या करना है आपको, फ़िल्टर में जाइएगा। फ़िल्टर में जाने के बाद आप यहाँ पे नॉइज़ आप देख सकते हैं। नॉइज़ पे जाने के बाद आप ऐड नॉइज़ पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद अगर आपका ऑप्शन देखिएगा दोस्तों, ये यूनिफॉर्म पे रहेगा तो नहीं, गैजुअन पे कर देना है। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, नीचे वाले पे रहना है और इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद आपका ये जहाँ तक आप बढ़ा सकें इसको बढ़ाइए, जिस तरीके से आप बढ़ाना चाहें इसको बढ़ा के रख सकते हैं अपने हिसाब से दोस्तों। ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अब हम क्या करेंगे, फिर से हम फ़िल्टर में जाएंगे। फ़िल्टर में जाने के बाद हम ब्लर पे जाएंगे। ब्लर में जाने के बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं आप गैजुअन ब्लर पे है, यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद ये 0.6 ठीक ही है, आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि ज़्यादा ना रखें आप, 0.5, 0.6 के हिसाब किताब से ही रखिए आप। इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ़िल्टर पे जाएंगे। फिर से फ़िल्टर में जाने के बाद हम, हम फिर से ब्लर पे जाएंगे। ब्लर पे जाने पे के बाद यहाँ पे मोशन ब्लर आप देख रहे हैं, यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओके कर देंगे। ओके करेंगे। अब यहाँ से हमारा देख सकते हैं ये किस तरीके से ऐसे तिरछा जो है ये हो रहा है। इसको हम और चाहें तो तिरछा कर सकते हैं, इसको बढ़ाना चाहें और बढ़ा सकते हैं, अपने हिसाब से इसको आप सेट कीजिए, जितना पे अच्छा लगे आप सेट कर लीजिए। ओके कर देंगे दोस्तों। ओके करने के बाद अब हमारा काम रहेगा, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। यहाँ से हम कंट्रोल टी करेंगे। टी करने के बाद इसको हम थोड़ा सा बड़ा करके थोड़ा सा और तिरछा हम कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप ध्यान से देखते रहिए वीडियो को। यहाँ से हम ओके कर देते हैं दोस्तों। ओके करने के बाद अब हमारा क्या काम रहेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लेयर वाले बॉक्स में हम ये जो नॉर्मल पे क्लिक है तो नॉर्मल पे ना करके हम स्क्रीन वाले पे क्लिक करेंगे। स्क्रीन वाले पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा ये आपके सामने कुछ इस तरीके का बन के आ जाएगा दोस्तों। ये जो ब्लैक कलर है वो हट जाएगा। अब जो हम बारिश करवा रहे थे, जो लगातार जो बारिश हो रही थी, उस एनिमेशन को बनाने के लिए मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है कि किस तरीके से आप यहाँ पे जंप करके Photoshop का ही एक दूसरा Photoshop ओपन हो जाएगा। आप पहले उसमें चले जाइए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद, इतने सारे काम करने के बाद आप पहले यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का यहाँ पे ओपन हो जाएगा आपके सामने। अगर ये वाला लेयर बॉक्स अगर आपके इस वाले Photoshop में इमेज रेडी में अगर नहीं ओपन हो रहा है दोस्तों, तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे विंडो वाले ऑप्शन पे जाइए। विंडो वाले ऑप्शन पे यहाँ देख सकते हैं आप एनिमेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आप हटा हटा भी सकते हैं और यहाँ से आप ला भी सकते हैं। अब हमको क्या करना है दोस्तों, यहाँ से हम इसका ये जो एनिमेशन है, जो इमेज है हमारा, यहाँ से हम इसका एक डबल कॉपी ले लेते हैं, डुप्लीकेट करंट फ्रेम यहाँ से हम बना लेते हैं। बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हम नीचे के तरफ, जो हम वहाँ पे बड़ा किए थे वो इसमें काम आ रहा है, थोड़ा नीचे के तरफ हम ले लेंगे। थोड़ा सा नीचे के तरफ लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा, ट्विंस एनिमेशन फ्रेम्स पे आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आप जितना टाइम यानी कि जितना फ्रेम आप बनाना चाहें, जितना फ्रेम आपको अच्छा लग रहा है उतना आप बना लीजिए। यहाँ पे ऑल लेयर्स पे क्लिक रहने दीजिएगा और इस सारे ऑप्शन पे टिक रहने दीजिएगा। इसको छेड़छाड़ कुछ नहीं करना है हमको। आप जितना चाहे यहाँ से फ्रेम ले सकते हैं। फिलहाल मैं पाँच ही ले रहा हूँ। यहाँ से हम ओके कर देंगे दोस्तों। ओके करने के बाद अब हमको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली इसको हम यहाँ से यहाँ से हम इस एनिमेशन को प्ले कर देंगे। देख सकते हैं कितना आसान तरीका है दोस्तों, आप किसी भी इमेज में ऐसा बारिश ला सकते हैं। और इसको सेव करने के लिए दोस्तों, जब ये हो जाए, जब हमको अब इसको सेव करना है, सेव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको फाइल में जाइए। फाइल में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सेव ऑप्टिमाइज्ड एस लिखा हुआ है, या फिर सेव ऑप्टिमाइज्ड पे आप क्लिक कीजिए। यहाँ से मैं सेव करता हूँ इसको, कहीं भी मैं रख देता हूँ, डेस्कटॉप पे ही रखता हूँ। डेस्कटॉप पे रखने के बाद मैं इसका एक नाम दे देता हूँ, न्यू इमेज। न्यू इमेज यहाँ से मैं सेव करता हूँ इसको। सेव करने के बाद आप देखिएगा कि वो डायरेक्ट जब आप ओपन कीजिएगा दोस्तों, जब आप ओपन कीजिएगा इस इमेज को यहाँ से, तो ये डायरेक्टली ये बारिश होना शुरू हो जाएगा दोस्तों। बाकी वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो आपको कुछ सिखा पाती है तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।